जो उन्होंने प्रमिला को बटुकेश्वरदत की बहन को लिखा, कल रात बटु को किसी दूसरी जेल में भेज दिया गया है, तब तक वो उनके साथ ही था भगत सिंग के, ये 17 जुलाई 1930 की है, उनकी जुदाई मेरे लिए असहाय हो रही है, भगत सिंग लिख रहे हैं एक मित्र से जुदा होना सचमुच सगे भाई से भी ज़्यादा प्रिये थे मेरे को बटुकेश्वर, तो दोनों साथ रहते थे, पच्चानवे साल के बाद मनीस सौधिया और केजरी वाल एक ही केस में जेल जाते हैं, मनीस सौधिया को लग जेल में रखते हैं, मेरे को जेल गए, बाबा साब अंबेटकर जेल गए, चंदर शेकर अजाज जेल गए, अश्वाकुला जेल गए, कितने सुतंतरता सेनानी जेल गए, कई कई सालों तक जेल गए, जब वो जेल जाते थे, उनसे मुलाकात के लिए उनके साथ ही उनसे मिलने जाया करते थे, उनके घर के लोग जाते थे, उनके रिष्टेदार उनसे मिलने जाते थे, और जब वो मिलने के लिए जाते थे, वो उनसे पॉलिटिकल बाते बाते थे, वो उनसे बातें करते थे कि कैसे अंग्रेजों को खड़के फेकना है जब मिलने के लिए जेल में जाते थे जब मैं जेल में था एक दिन संदीप पाठक मेरे से मिलने के लिए आया मैं भी पॉलिटिकल आदमी हूँ वो भी पॉलिटिकल हमारी पाठी का संगठन मंतरी है आके उसने मेरे से पॉलिटिकल बातें करी और क्या करता है रोमेंटिक बाते थोड़ी करता तो पॉलिटिकल आदमी वो पॉलिटिकल आदमी मैं मैंने उससे पूछा देश में क्या चल रहा है उसने देश की पॉलिटिकल हालत बताई मैंने उससे पूछा पार्टी में क्या चल रहा है उसने संदीप पाठक को ब्लैक लिस्ट कर दिया गया उसके बाद मेरे से मिलने नहीं दिया गया भगत सिंग जब फांसी पे चड़े उन्होंने सपने में भी नहीं सोचा था कि ऐसा भारत होगा आज से 95 साल के बाद इस देश के अंदर इतनी क्रूर और त्याचारी सरकार आएगी कि अंग्रेजे को भी पीछे छोड़ देगी दोस्तों मुझे जेल क्यों भेजा इन लोगों ने ऐसा नहीं कि केजरिवाल ने को ब्रष्टा चार रष्टा क्यार की है वो इनको भी पता है मेरे को भी पता है आपको भी पता है इन्होंने जेल क्यों भेजा मेरे को इनका मकसद था आम आदमी पार्टी को तोड़ना इनका मकसद था केजरीवाल के होसले को तोड़ना, केजरीवाल के हिम्मत को तोड़ना इन्होंने फॉर्मूला बना रखा है आप देख रहे हो किस तरह से MLA तोड़ दो, MLA खरीद लो, ED भेज के डरा दो, CBI भेज के डरा दो फर्जी केस कर दो, जेल में डाल दो, पार्टी तोड़ दो, महराष्टर में कैसे उन्होंने दो दो राष्टर पार्टी तोड़ दी, पार्टी तोड़ दो, सरकारें गिरा दो और अपनी सरकार बना लो इनको ये लग रहा था केजरिवाल को जेल भेज देंगे तो दिल्ली में इनकी पार्टी तूट जाएगी दिल्ली में बीजेपी की सरकार बना लेंगे इनको लग रहा था पंजाब की सरकार तोड़ के पंजाब में हम अपनी सरकार बना लेंगे इनके MLA तोड़ लेंगे लेकिन हमारी पार्टी नहीं टूटी हमारे MLA नहीं टूटे हमारे MLA तो छोड़ो कारे करता भी नहीं टूटे इनकी बड़ी बड़ी साज़िशों के खिलाफ बड़े बड़े शड्यंत्रों के खिलाफ केवल आम आदमी पार्टी में ताकत है जो आज इनका सामना कर रही है इनको लगा केजरी वाल के होसले तोड़ देंगे आज मैं आपके सामने खड़ा हूँ और मैं पूरे विश्वास के साथ कह रहा हूँ कि जेल के इन डेड़ सो दो सो दिन जो मैं जेल में रहा इन दिनों ने मेरे होसले को और सौगुना बढ़ा दिया है कम करने की बजाए ये लोग पूछते हैं कि केजरी वाल जब जेल में था इसने स्टीफा क्यों दिया क्यों नहीं दिया जेल में से सीएम के पद से स्टीफा क्यों नहीं दिया मैंने स्टीफा इसलिए नहीं दिया क्योंकि मैं देश के जनतंतर को बचाना चाहता था इन्हें जो इतने फॉर्मूले बना रखे हैं MLA तोड़ दो पार्टियां तोड़ दो MLA खरीद लो डरा दो अब एक फॉर्मूला और नहोंने नया बनाया है जहां जहां ये चुनाव हारे हैं वहां वहां के मुख्यमंत्री पर फरजी केस करके उसको गिरफतार कर लो और उसके सरकार गिरा दो अगर मैं स्टीफा दे देता अगर मैं हिमन सुरेन साब ने स्टीफा दिया मैं भी स्टीफा दे देता इन्होंने सितारमया पर भी अभी केस किया है सितारमया साब के उपर इन्होंने पिनाराई विजन के उपर भी केस कर रखे हैं, मम्ता दीदी के उपर केस कर रखे हैं, ये एक opposition के मुख्य मंतरी को नहीं चोड़ते, एक एक को पकड़ के फरजी केस करकर के उनको जेल में डाल देते और एक एक की सरकार गिरा देते, मैं जेल में गया, अभी दस द से सरकार साबित कर दिया, अब मैं देश के सारे नौन बीजेपू मुख्य मंतरों से हाथ जोड़ के विंती करना चाहता हूं, अब अगर प्रधान मंतरी जी हिम्मत करें, आप पे फरजी केस करके आपको जेल में डालें, इस्तीफा मत देना, किसी हालत में इस्तीफा मत दे जेल से सरकार चलाना, हम सब को मिलके ऐसा नहीं कि हम पद के लाल्ची है, ऐसा नहीं कि मुख्य मंतरी पद हमारे लिए मेत्व पून है, इसलिए क्योंकि हमारे लिए हमारा समविधान जरूरी है, हमारा देश जरूरी है, जनतंत्र जरूरी है, जनतंत्र को बचाना जरूरी इतने भारी बहुमत से जीती हुई सरकार एक बार सतर में से सड़ सट सीट आई एक बार सतर में से बासट सीट आई और आप पकड़ के जेल में डाल दो करको गए स्तीफा दे मैं सारे मुख्य मंत्रियों से आज हाँ जोड़के विंती करना चाहता हूँ इनका ये नया फॉर्मूला भी आम आदमी पार्टी ने फेल कर दिया है जो उन्होंने नया फॉर्मूला बना रहा है आज इनकी हर शड्यंतर हर साज़िश से सामना करने की ताकत आम आदमी पार्टी में है क्यूं? क्यूंकि हम इमानदार है दिल्ली में सरकारी स्कूल थे गरीबों के बच्चे सरकारी स्कूल में पढ़ने जाया करते थे सरकारी स्कूलों की हालत बहुत खराब थी गरीबों के बच्चों का कोई भविश्य नहीं था 16 लाख बच्चे दिल्ली के सरकारी स्कूलों में पढ़ते थे तूटे फूटे टिन के स्कूल थे डिबे थे स्कूल क्या डिबे थे कोई पढ़ाई नहीं होती थी गरीबों के बच्चों का भविश्य खराब था उन गरीबों के बच्चों को पिछले 10 साल के अंदर 18 लाख बच्चों को हमने सरकारी स्कूल अच्छे बना के भविश्य दिया है हम ये कैसे कर पाए हम ये कर पाए क्योंकि हम इमानदार हैं आज अगर किसी के घर में कोई बिमार हो जाए प्राइवेट में ले जाओ लाखो लाखो रुपए खर्च हो जाते हैं अगर ठोड़ी सी سीडियस बिमारी हो छोटी सी बिमारी हो 10-15 जार रुपए कहीं नहीं गए बड़े-बड़े आस्पतालों में ले जाँ, दिल्ली के अंदर हर सरकारी असपताल को शांदार बनाया, नएने सरकारी असपताल खोले, गली-गली में महला क्लिनिक खोला, लोगों की चाहे अमीर और चाहे गरीब हो, सबका इलाज, सबकी दवाईयां, सबके टेस्ट पूरा इलाज मुफ्त कर दिया क्यूं? क्यूंकि हम इमानदार है आज दिल्ली की महिलाएं जब बस में सफर करती हैं उनकी टिकेट नहीं लगती बाकी देश की सरकार इगाटे में चल रही हैं दिल्ली की सरकार ये सब देश सुविदा देने के बावजूद फाइदे में चल रही है क्यूं? क्यूंकि हम इमानदार हैं आज दिल्ली के अंदर इतनी सुविदा है 24 गंटे बिजली आती है आज दिल्ली में पहले 8-8 गंटे के पावर लगते थे हम ये कर पाएं क्यूंकि हम इमानदार हैं आज दिल्ली के लोगों को फ्री बिजली मिल रही है कैसे? क्यूंकि हम इमानदार हैं आज दिल्ली में जगे जगे CCTV कैमरे लग गए स्ट्रीट लाइट लग रही है लोगों को तीर्चात्रा कराई जा रही है इतने कच्ची कोलोनियों के अंदर पिछले 75 साल में इतनी सडकें और गलिया नी बनी जितनी पिछले 10 साल के अंदर में सडकें और गलिया बना दी 75 साल के अंदर दिल्ली में इतनी पानी की पाइपलाइन नी डली जितने पिछले 10 साल के अंदर पाइपलाइन डाल दी, कहां से आया पैसा, क्यूं? क्योंकि हम इमानदार हैं, ये हमारी इमानदारी से डरते हैं, ये बिजली फ्री नहीं कर सकते, क्यूं? ये बेइमान हैं, ये स्कूल ठीक नहीं कर सकते, इनकी 30-30 साल से सरकारे चल रही हैं कई राज्यों के अंदर, 25-25 सा इलाज नहीं दे सकते, यह बिजली फ्री नहीं कर सकते, यह 24 गंटे बिजली नहीं कर सकते, क्यों? यह बेइमान, यह बेइमान, आज इन्होंने ED छोड़ दी, इंकम टेक्स छोड़ दी यह दिल्ली पुलिस छोड़ दिए, इतने केस कर दीया हमारे उपर, और हम डटके खड़े हैं इनके खिलाफ, इनका मुकाबला कर रहे हैं, क्योंकि हम इमानदार है। इसलिए ये मेरे को बेहिमान साबित करना चाहते हैं ये मेरे को बेहिमान साबित करना चाहते हैं मेरे उपर कीचड फेक रहे हैं मेरे उपर लांचन लगा रहे हैं मुझे सुबह शाम गालियां देते हैं लेकिन मेरे लिए बीजेप इंपॉर्टन नहीं है मेरे लिए आप लोग important हो अगर देश की जनता दिल्ली की जनता को लगता है केजरी वाल बेइमान है मैं एक मिनट के लिए CM की कुरसी पर भी नहीं बैठूँगा एक मिनट के लिए मैं बैठने को तयार नहीं है मैंने अपने जीवन में कुछ नहीं कमाया मेरा bank account खाली है हमारी party का bank account खाली है मैंने जिंदिगी में कुछ नहीं कमाया अपनी इज्जत और अपनी मानदारी के सिवा मेरे पास कुछ नहीं आए income tax में commissioner की नौकरी करता था 2000 में नौकरी छोड़के सन 2000 से 2010 तक 10 साल मैंने दिल्ली की जुगियों के अंदर बिताए है कुछ महीने दिल्ली की जुगियों में जाके रहा में जुगि के अंदर नंद नगरी सुन्दर नगरी की जुगियों के अंदर मैंने गली-गली में खाक चानी है कि गरीब आदमी रहता कैसे उसके घर का गुजारा कैसे चलता है अगर पैसे कमाने हो तो income tax commissioner की नौकरी बुरी नी थी और जब मैंने नौकरी छोड़ी थी तब कोई party नी थी कुछ नी थी ऐसा नी था कि उस टाइम ये था कि सरकार के बाद स्टीफा दिया था अपने असूलों के लिए स्टीफा दिया था किसे ने स्टीफा मंगा नहीं था अपने आप स्टीफा दिया था आज के तारिख में, आज के जमाने में कोई अपनी चपरासी की नौकरी नहीं छोड़ता है, मैंने मुख्य मंतरी की गुर्सी छोड़ी थी, अपने आप छोड़ी थी, ना पद का लालच है, ना दौलत का लालच है, केवल देश के लिए कुछ करने का जनून है, देश के इन्होंने मेरे उपर आरोप लगाए मनीश जी के उपर आरोप लगाए है इस देश का जो सबसे कठोर कानून है E.D. का कानून P.M. में ले जिसमें बेल भी नहीं मिलती बेल मिलनी भी मुश्किल है उसके अंदर हमारे उपर तरह तरह के इन लोगों ने आरोप लगाए है कोट से हमको बेल मिल गई उसके बावजूद आज की तारीख में आज जो स्थिती है इस से भल तो कोट और कुछ नहीं कर सकता था जितना कोट ने कर दिया हमारे पक्ष में हम कोट के बहुत शुक्र गुजार है कोट ने हमें बेल दे दी अभी बेल तक ही दे सकता था अब ये केस चलेगा मैंने वकीलों से पूछा मैंने का मेरा दिल कहता है कि जब तक ये मैं कोट से बरी होके ना जाओं तब तक मैं सीम की कुर्सी पे नहीं बैठे हूंगा उनोंने का जी ये दस साल चलेगा केस कोई कह रहा है पंदरा साल चलेगा केस कोई कह रहा है बीस साल चलेगा केस तो केस या भी लंबा चलेगा आज कोट जितना कर सकता था कोट ने हमारे पक्ष में निरने लिया है हमें बेल दे दी उनोंने ऐसे कानून में क्या आप केजरीवाल को इमानदार मानते हो कि गुनागार मानते हो मैं दिल्ली की जनता से पूछना चाहता हूँ मैं देश की जनता से पूछना चाहता हूँ कि क्या केजरीवाल इमानदार है कि गुनागार है दोस्तों दो दिन के बाद आज से दो दिन के बाद और मैं तब तक CM की कुरसी पे नहीं बैठूंगा जब तक जनता अपना फैसला ना सुना दे मैं जनता के बीच में जाऊंगा गली-गली में जाऊंगा घर-घर में जाऊंगा और जब तक जनता अपना फैसला ना सुना दे कि केजरी वाल इमानदार है तब तक मैं सी एम की कुर्सी के उपर नहीं बैठू हूँ आज से कुछ महीने बाद चुनाव है दिल्ली के चुनाव है मैं जनता को निवेदन करना चाहता हूँ अपील करना चाहता हूँ अगर आपको लगता है केजरी वाल इमानदार है मेरे पक्ष में वोट दे देना अगर आपको लगता है केजरी वाल गुनागार है मेरे को वोट मत देना आप अगर मेरे को अपर आपका एक एक वोट मेरी इमानदारी का सर्टिफिकेट होगा अगर आप मेरे को वोट दे के जिताओगे और अगर आप कहोगे कि केजरी वाल इमानदार है तो चुनाव के बाद उसके बाद जाके मैं सीम की कुर्सी पे बैठोंगा तब तक मैं सीम की कुर्सी पे नहीं बैठोंगा आपको लग रहा होगा अभी अभी जेल से रिया होके आया है ये कैसा क्यूं बोल रहा है अभी अभी जेल से रिया ही होके आया है अभी ये स्तीफा क्यूं दे रहा है इन्होंने मेरे उपर आरोप लगाया है इन्होंने आरोप लगाया है कि केजरीवाल चोर है इन्होंने आरोप लगाया है केजरीवाल ब्रिष्टाचारी है इन्हेंने आरोप लगाया है केजरीवाल ने भारत माता के साथ धोखा किया है ये करने के लिए नहीं आया था मैं सत्ता से पैसा और पैसे सत्ता इस खेल के खेलने के लिए मैं नहीं आया था मैं देश के लिए कुछ करने के लिए आया था जब 14 साल के बाद जब 14 साल के बाद भगवान राम वनवास से लोटे सीता महिया को अगनी परिक्षा देनी पड़ी थी आज मैं जेल से आये हूँ मैं अपनी अगनी परिक्षा देने के लिए तयार ये कुछ लोग बोल रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ने कुछ कंडिशन्स लगाई है काम नहीं कर पाएंगे पिछले दस साल में इन लोगों ने कंडिशन लगाने में कोई कसर छोड़ी थी एल जी साब ने कंडिशन लगाने में कोई कसर छोड़ी थी केंदर सरकार ने एक कानून, दो कानून, तीन कानून कानून पर कानून डालके मेरी पावर छीन ली पर आपके काम बंद नहीं उने दिये मैंने, ये कंडीशन हमारे लिए कोई वह नहीं रखती, कोई हमारे लिए अडचन पैदा नहीं करते हैं इन कंडीशन को भी देख लेंगे, लेकिन मेरे लिए जो माई ना रखता है पर अबो ऩॉ